मेरा नाम अदिति है। पेपर वन आपका जो रहेगा और जो पूरा पूरा पेपर टू रहेगा आपका, उसमें पूरा कंप्लीट टेक्निकल वाला पार्ट जो है वो मैं आप सभी लोगों को पढ़ा रही हूँ। programmer vacancy के लिए अगर आप सभी लोग तैयारी करना चाहते हैं तो आप सब लोगों को मैं ये बता दूं कि अपना जो है वो कंप्लीट कोर्स है जो कि क्लास 24 एप्लीकेशन पर अपन लेके आए हैं। इस पूरे कंप्लीट कोर्स के अंदर आप सभी लोगों को डिटेल के अंदर टेक्निकल और नॉन टेक्निकल वाला पार्ट पूरा करवाया जाएगा। तो आप राजस्थान एग्जाम्स पे जाओगे क्लास 24 एप्लीकेशन पे, क्लास 24, ठीक है, ये एप्लीकेशन का नाम है जिस पर आप जाओगे। RPSC programmer का कोर्स इस तरीके से आपको दिखेगा। कोर्स के फीचर्स, पूरा अबाउट कोर्स के अंदर स्केड्यूल, सारी चीजें आपको मिल जाएगी और टेक्निकल प्लस नॉन टेक्निकल की सारी क्लासेस आपको मिलेगी, है ना। फाइव प्लस वन सीरीज अभी चला रखी है जिसके अंदर पांच दिन आप लोगों को मैं क्लासेस रिकॉर्ड करके दे रही हूँ और जो आप लोगों का सिक्स्थ डे होता है उसमें आप लोगों का लाइव डाउट क्लियरिंग session होता है जिसमें पूरा रिविजन, साथ ही साथ आप लोगों के प्रीवियस या नेट और गेट के एमसीक्यूज जो है वो होंगे। अभी इसको शुरू किए हमें एक ही वीक हुआ है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो पांच हजार इसकी फीस है, ठीक है। आपके लिए जो प्रोग्रामिंग वाला यूनिट है वो कंप्लीटली लाइव होगा क्योंकि वो मैं लाइव ही पढ़ाऊंगी। बाकी जो सेशंस मुझे ऐसा लगता है कि आप सभी लोगों को रिक्वायर्ड है वो मैं आपको रिकॉर्ड करके दे रही हूँ। कंप्लीट रोड मैप मैंने आपको पहली क्लास में समझा दिया था। अब मैं पूरा पूरा यूनिट वाइज, जैसे डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है उसका कंप्लीट रोड मैप अलग से आप लोगों को देती हूँ, नेटवर्किंग का अलग से आपको दूंगी। तो ये सारी की सारी चीजें अगर आप लोगों को रिक्वायर्ड है, आप कोर्स लेना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए जो है ये कोर्स ऑलरेडी चल रहा है, ठीक है। क्लास 24 एप्लीकेशन पर आप जाके इस कोर्स को ले सकते हैं। आ जाइए जी, क्वेश्चन नंबर वन से शुरू करती हूँ। Which one of the following is not a non functional requirement? Non functional requirement की बात हो रही है तो पोर्टेबिलिटी, सिक्योरिटी हो गई, स्केलेबिलिटी हो गई और यूजर इंटरेक्शन हो गया। दो तरीके की रिक्वायरमेंट्स अपनी होती है, functional requirement and non functional requirement. Requirement specification, SRS, types of requirement, requirement tracking, इनसे आप लोगों का एक ना एक सवाल जो है वो आप सभी लोगों के एग्जाम में होता है। एक ना एक सवाल आप लोगों को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। software engineering को बहुत ज्यादा पसंद है तो याद रखेंगे हम सभी लोग। आप सभी लोगों को याद अगर रखना है कि मैम कैसे हम पता लगा सकते हैं कौन सा फंक्शनल है कौन सा नॉन फंक्शनल है, तो आप ये मान के चलना कि दो आंसर्स आपको ढूंढने हैं। एक तो आपको आंसर ढूंढना है व्हाट का और एक आपको आंसर ढूंढना है हाउ का, यानी कि क्या करना चाहते हो और कैसे करना चाहते हो। अगर क्या का जवाब मिल रहा है तो वो है आप लोगों की फंक्शनल, और अगर कैसे का जवाब मिल रहा है तो वो है आप लोगों की नॉन फंक्शनल। समझ में आ गया? प्रोसीजरल चीजें आप लोगों को दिख रही है उसके अंदर तो वो आप लोगों का नॉन फंक्शनल है। और आपको सिर्फ क्या से मतलब है, एंड रिजल्ट से मतलब है, यूजर ने जो बोला है वो उसको दिख जाना चाहिए, उससे मतलब है, तो वो आप लोगों का फंक्शनल रिक्वायरमेंट है। तो जितनी भी ये परफॉर्मेंस, यूजेबिलिटी, सिक्योरिटी, टेस्टिंग, फलाना ढिमकाना, ये जितनी भी रिक्वायरमेंट्स होती है सब नॉन फंक्शनल है। बाकी सारी की सारी फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स में जाएगी अपनी, है ना। ऐसे आप लोग याद रख सकते हो कि भैया आपका जो एपीआई है वो कैसा है, आपका एक्सटर्नल इंटरफेस कैसा है, अगर आप लॉगिन कराना चाहते हो, ऑथराइजेशन, ऑथेंटिकेशन कराना चाहते हो तो कैसे होगा, ये सारी चीजें किसमें आएगी आप लोगों के फंक्शनल में आएगी, ठीक है ना। दोनों इंपॉर्टेंट है, एक में क्वांटिटी वाइज और एक में क्वालिटी वाइज। बेसिकली क्वालिटी को मेजर करना है तो नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट, हाउ का जवाब देता है, कैसे का जवाब देता है। एक छोटा सा सवाल मेरा यहाँ पर अभी जनरेट हो गया, ताज़ा ताज़ा दिमाग में आया, जल्दी से जरा मुझे लिखकर बता दो जल्दी से कि ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन दोनों में से पहले क्या होता है। जरा आप लाइव चैट में लिखकर दिखा दो, जब तक मैं इसका आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर तो देखो पोर्टेबिलिटी नहीं हो सकता, नॉन फंक्शनल के नॉट की बात हो रही है, तो ये भी नॉन फंक्शनल है, ये भी नॉन फंक्शनल है, ये भी नॉन फंक्शनल है। जो यूजर का इंटरेक्शन है, कैसे इंटरेक्ट करेगा, जो आपका यूआई है वो कैसा होगा, तो ये जो है आपका फंक्शनल रिक्वायरमेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोहेशन एंड कपलिंग। हर बार कोहेशन और कपलिंग को टच करता ही करता है यूजीसी, हर बार। वंदना कह रही है ऑथेंटिकेशन, श्योर हो क्या? श्योर हो? चलो देखते हैं। फिलहाल मुझे आंसर दो आप लोग, कोहेशन और कपलिंग। देखिए मैम बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, हमने कई बार याद की हुई ये चीज। अगर मैं एक ही मॉड्यूल की बात करूं और एक ही मॉड्यूल के जो दो एलिमेंट्स है वो एक दूसरे से किस तरीके से रिलेटेड हैं, है ना, कितना इंटैक्ट है कोई भी एक मॉड्यूल, ये होता है कोहेशन। और आप लोगों के लिए जो दो मॉड्यूल्स हैं उन दो मॉड्यूल्स के जो एलिमेंट्स हैं वो एक दूसरे से कैसे इंटरेक्ट करते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं कपलिंग। आपकी जो कपलिंग है वो कम से कम होनी चाहिए और जो कोहेशन है मैम वो आपका ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए। ये चीज जो है हम लोगों ने डिस्कस करी हुई है। आपको अगर मैं बोलूं कि बेस्ट टाइप का कोहेशन और बेस्ट टाइप का कपलिंग कौन सा होता है, तो जल्दी से लाइव चैट में लिखकर बता दो। जब तक हम लोग चलते हैं इस क्वेश्चन पर। Cohesion is a qualitative indication of the degree to which a module can be written more compactly and is able to complete its function in timely manner. Cohesion is a qualitative indication of the degree to which a module is connected to the other modules. दोनों में से ऑब्वियसली एक ही बात हो सकती है क्योंकि एक दूसरे के ऑपोजिट लिखे हुए हैं, तो हमको पता है कि भाई मैम जो इंट्रा रिलेशन की बात करें, इंट्रा मॉड्यूल की बात करें वो कोहेशन, इंटर मॉड्यूल की बात करें कपलिंग। इजी, चले आगे। ओहो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के ऊपर हम लोगों का नेक्स्ट सवाल आया है। फंक्शनल और डेटा, वेरी गुड मोहित, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बढ़िया क्वेश्चन आ रहा है। आपसे पूछा जा रहा है कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट जो होता है या प्रोजेक्ट मैनेजर होता है आप लोगों का, उनका क्या-क्या टास्क होता है। प्रोजेक्ट को प्लान करना, प्रोजेक्ट का स्टेटस ट्रैक करना, रिसोर्स का मैनेजमेंट करना, रिस्क का मैनेजमेंट करना, आपकी प्रोजेक्ट की डिलीवरी करना टाइम और बजट के अंदर। इनमें से कौन-कौन से टास्क हैं जो प्रोजेक्ट मैनेजर के होते हैं? देखो, रिस्क का मिटिगेशन करना और मॉनिटरिंग करना, ये भी क्या प्रोजेक्ट मैनेजर का ही काम होता है कि नहीं होता है? देखिए मैम, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सारे काम प्रोजेक्ट प्लानिंग के अंदर ही आते हैं। जो प्रोजेक्ट से रिलेटेड प्लानिंग होती है वो हर तरीके की होती है, ठीक है ना। आप लोगों की एफर्ट की प्लानिंग होती है, आप लोगों की कॉस्ट की प्लानिंग होती है, टाइम की प्लानिंग होती है, ठीक है ना। ये तीनों चीजें तो होती है और इनके लिए हम लोग मॉडल्स भी पढ़ते हैं अलग अलग। इसके अलावा आप लोगों के जो है रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स होते हैं, उसके अकॉर्डिंग काम करना होता है। आप लोगों का जो प्रोजेक्ट प्लान होता है, डिजाइन प्लान होता है, ये सब की सब चीजें किसके अंडर आती है? प्रोजेक्ट मैनेजर के अंडर आती है। सबसे बड़ी पोस्ट भी क्या है? यही है, है ना। सबसे बड़ी पोस्ट भी अपने लिए यही है। तो यहाँ पे प्रोजेक्ट का एस्टिमेशन लगाना, कॉस्ट का, टाइम का, एफर्ट का बोल रहे हैं, स्टाफिंग, ठीक है ना, रिस्क का मैनेजमेंट करना, ट्रैक करना आपकी प्रोग्रेस को, मॉनिटरिंग करना, रिव्यूइंग करना, डॉक्यूमेंटेशन करना, रिपोर्ट करना, ये सब काम किसके हैं मैम? प्रोजेक्ट मैनेजर के ही होते हैं। हाउ डू यू फील और how do you create agile process to manage unpredictability? Unpredictability को मैनेज करने के लिए आप एजाइल प्रोसेसेस, एजाइल का मतलब क्या होता है? अडेप्टेबल, एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग फ्लेक्सिबल होना। जैसे कि आपको पता है software engineering के अंदर स्क्रम मॉडल हो गया है ना। स्क्रम कैसा है आपके लिए? एजाइल मॉडल है। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल में हमने बहुत सारे मॉडल्स पढ़े हैं, वो सारे मॉडल्स अब पुराने हो गए हैं, क्योंकि अब मैम क्या यूज होता है? एजाइल टेक्नोलॉजी यूज होती है। जैसे कि स्क्रम हो गया, जैसे कि आप लोगों का क्रिस्टल अप्रोच हो गया। और कोई नाम याद आ रहा है क्या? और कोई नाम याद आ रहा है क्या इसके अलावा? अभी ताज़ा ताज़ा ही पढ़ा है software engineering तो अपन ने। रिक्वायरमेंट्स की gathering must be conducted very carefully, risk analysis must be conducted before planning, software increment must be delivered in short time period, software processes must not adapt to the changes incrementally. अगर अनप्रेडिक्टेबल है आप लोगों के लिए तो कैसे करेंगे? और एजाइल में आप लोगों को पता है लाइट वेट काम चलता है, है ना, एकदम लाइट वेट प्रोसेस होता है। हम्म, एक्सपी भी आप लोगों का हो जाएगा। लाइट वेट का मतलब क्या है मैम? कोई ऐसा नहीं है कि एक तो छोटी टीम होती है, कॉम्पैक्ट होती है और एकदम फ्रेंडली एनवायरनमेंट के अंदर काम करते हैं। ऐसा कोई रूल नहीं है कि ऐसे होगा वैसे होगा, ये लोग बैठेंगे वो लोग बैठेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होता मैम, एकदम फ्री एनवायरनमेंट होता है। अब आपसे ये बोल रहा है कि अगर मुझे क्या करना है, मुझे एजाइल के अंदर अनप्रेडिक्टेबिलिटी को बीट करना है, तो क्या करना पड़ेगा मुझे? देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अनप्रेडिक्टेबिलिटी अगर आ गई है तो शॉर्ट टर्म पीरियड्स के अंदर आपको इंक्रीमेंट करने पड़ेंगे, है ना।
जैसे कि कोई मुझे बता सकता है, ऐसा हम लोग एक नॉर्मल एसडीएलसी के अंदर भी करते हैं। किसमें ऐसे करते हैं कि हमने कुछ क्रिएट किया, उस मॉड्यूल को फिर हम लोग रिलीज कर देते हैं या उस मॉडल को हम रिलीज कर देते हैं। कोई मुझे बता सकता है ये कौन से मॉडल में होता है? प्रोटोटाइपिंग के अंदर भी काइंड ऑफ यही चीज होती है कि हमने जो रिक्वायरमेंट हमारे पास में थी उसके अकॉर्डिंग हमने क्या किया, एक प्रोटोटाइप रिलीज कर दिया। अच्छा, वो जो प्रोटोटाइप होता है वो थ्रो अवे होता है, अगर वो पसंद आ गया या ना पसंद आया, जो भी हो हम उसको थ्रो करेंगे, एक नया बनाएंगे। वहां पर एजाइल में क्या होता है, जैसे आपको दिखा देगा कि भाई ये ही चाहिए था क्या, ऐसा ही चाहिए क्या, फिर आप बोलोगे यस, तो फिर बस उसको इम्प्रूव करके आपको दे दिया जाएगा। वेरी गुड मुस्कान। तो एजाइल मॉडल के अंदर आप क्या करोगे, हर जो आप लोगों का इटरेशन है उसे आप यूज करोगे यहाँ, ठीक है ना। लॉन्ग टर्म कुछ भी नहीं होता है एजाइल के अंदर, सब कुछ शॉर्ट टर्म ही चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, modifying the software to match the changes in ever changing environment is called as adaptive, corrective, perfective या प्रिवेंटिव। चार तरीके की मेंटेनेंस होती है, कोई मुझे बता सकता है क्या कि चारों टाइप की जो मेंटेनेंस है उनका क्या लेना देना, क्या मतलब है? देखो आप लोगों के पास में चार होती है, अडेप्टिव, करेक्टिव, परफेक्टिव और प्रिवेंटिव। करेक्टिव क्या होगा मैम, जो बग्स आते हैं उन बग्स के लिए डीबगिंग करना है ना, या पैचेस प्रोवाइड करना, ये आप लोगों की आती है करेक्टिव मेंटेनेंस। सबसे लास्ट पार्ट होता है एसडीएलसी का, जो लास्ट फेज होता है वो मेंटेनेंस होता है। After the product is release in the environment, हम ये देखते हैं कि अगर मान लीजिए उसके अंदर कोई एरर आ रही है, कोई बग आ गया है, तो उस बग को कैसे दूर करना है, तो उसके लिए हम डीबगिंग करते हैं, पैचेस प्रोवाइड करते हैं, वो आता है करेक्टिव मेजर्स के अंदर, यही चीज आती है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, इससे हमने शिक्षा ले ली और शिक्षा लेके हम ये बोल रहे हैं कि फ्यूचर के पर्सपेक्टिव से, सॉरी मतलब इससे, हाँ फ्यूचर के पर्सपेक्टिव से मैं बोलूंगी कि नहीं, अब फ्यूचर के अंदर भी जो है वो कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, कोई प्रॉब्लम आएगी तो उसको भी हम पहले से प्रिवेंट करके चलेंगे। तो ये सारी चीजें होती है प्रिवेंटिव में। परफेक्टिव में हम लोग पहले से ही ऐसा एक सॉफ्टवेयर डेवलप करके चलेंगे जिसके अंदर कोई इशू नहीं आ रहा है। हम ये मान के चलेंगे कि फंक्शनैलिटी, परफॉर्मेंस सब अप टू डेट होगा, एकदम रिलायबल सॉफ्टवेयर बनाएंगे। और अडेप्टिव बोलता है कि once the software product is actually released in the environment, तो उसके अंदर ऑब्वियसली कुछ ना कुछ चेंजेस होंगे according the according to the vicinity. तो वो जो हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर रिलेटेड चेंजेस होते हैं वो हम लोग अडेप्टिव मेंटेनेंस में करते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। अब आपसे ये बोल रहा है कि एवर चेंजिंग एनवायरनमेंट है, उसमें मैच करना है, तो कौन सा होगा मैम? अडेप्टिव। एनवायरनमेंट के अंदर अडेप्ट करने वाला काम करना है। वेरी गुड, ठीक है, यही आपके चारों हो गए।
कोकोमो की फुल फॉर्म आ गई थी, मुझे लगता है 2023 मार्च का सबसे सिंपल क्वेश्चन यही था। Cost constructive model, consumed cost model, constructive cost model, common control, composition, तो पता ही है आपको, है ना, ये क्या होता है, कोकोमो मॉडल होता है। क्या कोकोमो मॉडल, मेरा एक छोटा सा सवाल है, बैरी बोहेम ने बनाया था, बैरी बोहेम ने बनाया था क्या कॉस्ट कंस्ट्रक्टिव मॉडल? क्या करता है ये, सारी चीजों को एनालिसिस कर सकता है, एक एस्टिमेशन मॉडल है मैम, बैरी बोहेम ने बनाया था, कब, 1981। ये देखो बैरी बोहेम ने बनाया था 1981 के अंदर, ठीक है। अलग अलग तरीके से काम करता है, one model, two model, numerical भी हमने किए हैं इसके, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब देखो ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन है, सिचुएशनल क्वेश्चंस आप लोगों से इस बार एग्जाम के अंदर आए हैं। देखो क्या कह रहा है कि आपके पास में mister X design an open source software which must comply with some criteria. Choose the false statement in the respect of the above one. Open source software बनाना है जिसका source code free of cost available होता है। No restriction of the redistribution of the software as a part or a whole. The integrity of the author's source code must be maintained. The software can be sold after distribution. Basically ICT का सवाल हो गया। आपसे मैं ये पूछूं कि जो आप लोगों का ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होता है, क्या उसके अंदर कॉपीराइट आ सकता है? क्या इसके अंदर कॉपीराइट आ सकता है कि नहीं आ सकता है? ये मतलब उसी टाइप का क्वेश्चन है। यस यस, बिल्कुल पब्लिक डोमेन सॉफ्टवेयर होते हैं जिनके अंदर ये नहीं आ सकता, बाकी तो आएगा ही, ठीक है। तो नो रिस्ट्रिक्शन है, बिल्कुल गलत बात है। रिस्ट्रिक्शन जो है वो आप सभी लोग, सॉरी, रिस्ट्रिक्शन जो है वो आप लोगों के लिए नहीं है किसी भी तरीके का। क्यों नहीं है? क्योंकि सोर्स कोड आपने फ्री में दे दिया है। रीडिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर जो इंटीग्रिटी है आप सभी लोगों की ऑथर्स के सोर्स कोड की, उसे मेंटेन करना जरूरी है, बिल्कुल मेंटेन करना जरूरी है। और इंटीग्रिटी क्या होती है कि कोई भी चेंजेस नहीं होने चाहिए उसके अंदर, सही है। अगर मैं बात करूं the software can be sold after distribution, जी नहीं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। मान लीजिए लिनक्स है, अब लिनक्स के फ्लेवर आए, जैसे मान लीजिए कि रेड हैट आया, तो अब रेड हैट अब बेच नहीं सकता, ये अलाउड नहीं है, क्योंकि ओरिजिनल जो है आप लोगों का लिनक्स उसके पास कॉपीराइट रहेगा हमेशा। तो कुल मिला के अगर मैं यहाँ पर पूछूं कि कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है, तो सिर्फ सी वाला स्टेटमेंट है जो फॉल्स है, ये और ये तो बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं, ठीक है। चेक भी कर लेते हैं एक बारी जी। देखिए ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर जो होते हैं लाइसेंस के अंदर रिलीज होते हैं। अब मैंने जैसा बोला कि कॉपीराइट जो होते हैं वो इनके पास ही रहते हैं।